हाय दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपना चैनल Technical Kaise में। और दोस्तों ये वीडियो होने वाला है laptop सीखे एक ही वीडियो में ए टू जेड। यानी कि दोस्तों अगर आप ये वीडियो देखते हैं तो laptop से रिलेटेड जितने भी course आप करने जाते हैं, D C A, D C A, typing वगैरह, या फिर आप चाहते हैं कि laptop kaise sikhe, या फिर आप चाहते हैं कि laptop में बहुत कुछ होता है उसे कैसे सीख सकते हैं, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए सही वीडियो है। आपको इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी भी तरीका का वीडियो नहीं देखना होगा। यानी कि अगर ये वीडियो आप देख लेते हैं तो आप कंप्यूटर चलाने में, laptop चलाने में कहीं भी दिक्कत आपको नहीं आने वाला है। इसमें दोस्तों हमने बहुत सारे टॉपिक को कवर किया है, इसलिए इस वीडियो का अंत तक देखने पर ही आपको laptop का मास्टर बन सकते हैं। इसके लिए दोस्तों चलिए हमने क्या-क्या टॉपिक आप सभी को बताने वाले हैं इस पर चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों सबसे पहले आप देख सकते हैं ये रहा आपका टॉपिक, और दोस्तों टॉपिक कुछ इस तरीका से है, यानी कि 10 टॉपिक हम आपको बताने वाले हैं। उसके बाद फिर से आपको टोटल जो है सो 20 या 21 टॉपिक हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो ये देखिए 1 से 10 तक का टॉपिक हमने कवर किया है, जिसमें पहला टॉपिक जो होने वाला है कीबोर्ड के बारे में होने वाला है, laptop स्क्रीन के बारे में होना है, laptop को ऑफ यानी कि शट डाउन कैसे करते हैं, laptop को ऑन कैसे करते हैं, laptop में वीडियो और ऑडियो को प्ले कैसे करते हैं, फोल्डर कैसे बनाते हैं, उसके बाद कुछ भी laptop में डिलीट कैसे करते हैं या फिर डिलीट हुए फाइल को रिकवर कैसे करते हैं। उसके बाद है दोस्तों सॉफ्टवेयर ओपन कैसे करते हैं। जैसे कि दोस्तों अगर आपको वीडियो बनाना है या फिर कोई एप्लीकेशन को ओपन करना है तो सॉफ्टवेयर को ओपन करना ही एक हमने बताया है इसमें सॉफ्टवेयर को ओपन कैसे करें। उसके बाद दोस्तों एम एस पेंट जो होता है उसे ओपन कैसे करते हैं, यूज़ कैसे करते हैं, यानी कि आप देखते होंगे laptop me paint बनाना बहुत ही मज़ेदार होता है, तो उसको आप कैसे ओपन करेंगे या फिर कैसे यूज़ करेंगे, सारे टूल के बारे में भी बताने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं resume कैसे बनाएं। दोस्तों ये जो है resume वाले टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों जब भी आप किसी भी जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे resume देना होता है, तो resume बनाना भी आपको बहुत ज़रूरी है सीखना। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं हमने आपको बताया था कि 20 टॉपिक हमने कवर किया है इसमें। अगर आप 20 टॉपिक टॉपिक को सीख लेते हैं, इस वीडियो को लास्ट तक देख लेते हैं, तो आपको कंप्यूटर का मास्टर बन जाएंगे। कंप्यूटर में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, हर चीज़ को आप सीख जाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं पावर पॉइंट, जैसे कि एनिमेशन स्लाइड शो जो होता है उसे आप कैसे ओपन कर सकते हैं या फिर कैसे यूज़ करेंगे, photoshop को ओपन करना, यूज़ करना। उसके बाद laptop में wifi kaise connect करना है, यानी कि इंटरनेट को कैसे एक्सेस करते हैं, laptop पे इंटरनेट कैसे यूज़ करते हैं। जैसे कि अगर laptop में कुछ यूज़ करना है आपको इंटरनेट के थ्रू कुछ जानकारी लेना है तो उसे आप कैसे करेंगे, तो ये भी हम बताने वाले हैं। laptop में दोस्तों मूवी कैसे देखते हैं वो भी ऑनलाइन। उसके बाद आप, आप ऑनलाइन फॉर्म कैसे अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि देख सकते हैं तो दोस्तों जैसे कि आपको बहुत सारे गवर्नमेंट जॉब होते हैं जिसके लिए अप्लाई करना होता है, उसके लिए आप साइबर कैफ़े जाते हैं तो अगर आपको जानकारी रहेगा तो आप अगर आप सीखे रहेंगे तो इस वीडियो में हम आपको वो भी सिखाने वाले हैं, तो आपको घर बैठे आप अपना अप्लाई कर पाएंगे किसी भी जॉब का।
उसके बाद दोस्तों पैन कार्ड, आधार कार्ड को कैसे अप्लाई करते हैं या फिर कैसे डाउनलोड करते हैं, ये भी आपको हम सिखाने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि आप किसी भी तरीका का सर्टिफिकेट कैसे अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि जाति, आवासीय, आय वगैरह आपको देखते होंगे कि हर जगह अब लग रहा है। उसके बाद दोस्तों laptop का सॉफ्टवेयर डाउनलोड कैसे करते हैं या फिर टाइपिंग कैसे करते हैं। टाइपिंग करना दोस्तों बहुत ही ईजी हो गया है, अब ऑनलाइन आप टाइपिंग सीख सकते हैं। तो दोस्तों इतने ट्वेंटी टॉपिक अगर आप सीख लेते हैं, इस वीडियो को लास्ट तक देख लेते हैं, तो laptop चलाने में आपको कहीं भी दिक्कत नहीं आने वाला है। तो चलिए दोस्तों हमने टॉपिक के बारे में आपको बता दिया है, अब हम चलते हैं सीधा laptop पे इसके बारे में जितने भी हमने बताया है उसको ट्यूटोरियल के थ्रू बताना शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हमने बताया था कीवर्ड यानी कि कीबोर्ड के बारे में। तो कीबोर्ड के बारे में हम सबसे पहले सीखेंगे। तो दोस्तों ये रहा आपका डेस्कटॉप laptop का। अब दोस्तों यहाँ पे हम आपको एक चीज़ दिखाने वाले हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों ये है हमारा कीबोर्ड, ऑन स्क्रीन कीबोर्ड। तो दोस्तों ऑन स्क्रीन कीबोर्ड क्या होता है उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। सबसे पहले दोस्तों जो मेरा laptop है उसी का सेम टू सेम कीबोर्ड का सारे बटन आपको स्क्रीन पे सामने में दिख रहा होगा। यानी कि दोस्तों जितना भी बटन होता है वो सारा बटन आप देख सकते हैं आपके laptop की स्क्रीन पे है। इसे आप इजीली देख पाएंगे और इसे आप क्लिक भी कर पाएंगे। ऐसा नहीं है कि आप इसे क्लिक नहीं कर सकते, इसे आप क्लिक भी कर पाएंगे। तो दोस्तों क्लिक कैसे करते हैं, यूज कैसे करते हैं, यहाँ पे वो देख लीजिए। इसको बोलते हैं दोस्तों, पहले कीबोर्ड के बारे में सारा जानकारी हम लोग ले लेते हैं, ताकि आपको हमने पहले ही बताया है कि अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं तो आपको किसी भी तरीके का वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। यहाँ पे दोस्तों एस्केप, इसको बोलते हैं एस्केप बटन। दोस्तों जब आप अपने laptop में देखेंगे तो इसी तरह का एस्केप बटन होता है। और दोस्तों यहाँ से देख सकते हैं वन से लेके नाइन जीरो, यानी कि इसको बोलते हैं न्यूमेरिकल बटन। तो न्यूमेरिकल की इसको बोलते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक से लेके नाइन और जीरो भी है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ सिंबल है और यहाँ पे इसको बोलते हैं बैक स्पेस, यानी कि कुछ अगर आप टाइप कर लिए हैं तो इसे आप यहाँ से बैक कर सकते हैं, यानी कि डिलीट कर सकते हैं। इसको बोलते हैं टैब बटन, इसको बोलते हैं कैप्शन और कैप्स, और उसको बोलते हैं शिफ्ट। ये है फंक्शन की, ये है कंट्रोल विंडोज और ये है अल्ट। और यहाँ तो जानते हैं दोस्तों ये बड़ा सा बटन होता है, इसको बोलते हैं स्पेस। यहाँ से दोस्तों देख सकते हैं यहाँ से लेके यहाँ और फिर इस लाइन में और फिर यहाँ से यहाँ, इसको बोलते हैं अल्फ़ाबेटिकल की। उसके बाद दोस्तों ये सब सिंबल है। यहाँ पर देख सकते हैं up down right left shift delete का बटन है ये। और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे बटन है जिसका यूज पेज को ऊपर नीचे करने में, इसे होम बटन बोलते हैं दोस्तों। इसे इंड है, इंसर्ट है, किसी भी एम एस ऑफिस में अगर आप कोई भी चीज़ पिक वगैरह डालना चाहते हैं, इमेज वगैरह डालना चाहते हैं, पिक्चर वगैरह डालना चाहते हैं, मूवी वगैरह डालना चाहते हैं, वीडियो वगैरह डालना चाहते हैं, तो आपको इंसर्ट का यूज़ करना होता है। कोई भी वीडियो अगर चल रहा है तो इसे आप पॉज कर सकते हैं, स्क्रीन को लॉक कर सकते हैं, ऑप्शन है यहाँ पे, और यहाँ पे किसी भी तरीका का हेल्प चाहिए तो हेल्प के भी क्लिक कर सकते हैं। इसको बोलते हैं दोस्तों मिनिमाइज, इसको बोलते हैं मैक्सिमाइज और इसको बोलते हैं क्लोज। यहाँ पे देखिए जब आप ले जाएंगे इस कर्सर को इस पर तो यहाँ पे क्लोज लिखा हुआ आएगा, यहाँ पे देखिए मिनिमाइज लिखा हुआ आएगा। तो इस तरीका से आप कीबोर्ड के बारे में सारा जानकारी ले चुके हैं और इस तीनों बटन के बारे में भी आपको जानकारी मिल चुका है। चलिए इसे आपको यहाँ से क्लोज कर देते हैं, यानी कि कट कर देते हैं। यहाँ से एक छोटा सा रिफ्रेश कर लेंगे ताकि laptop फ्रेश रहे और किसी भी काम करने के लिए हमें कोई दिक्कत की सामना ना करना पड़े। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आप कीबोर्ड के बारे में सारा जानकारी अब आपको मिल चुका होगा और कीबोर्ड किस तरीका से काम करता है वो भी आप सीख चुके होंगे। अब दोस्तों बात करते हैं laptop स्क्रीन के बारे में। सबसे पहले दोस्तों ये जो देख सकते हैं ये आपका laptop का स्क्रीन है और इसको बोलते हैं दोस्तों ये वॉलपेपर है। और यहाँ पे देखिए इसको बोलते हैं विंडोज़ बटन, यानी कि स्टार्ट बटन भी बोलते हैं। ये विंडोज़ टेन है इसलिए स्टार्ट है। अगर आप पुराने विंडोज़ में जाएंगे जैसे कि सेवन में, तो आपको यहाँ पे विंडोज़ लिखा हुआ आएगा। ये, ये जितने भी आइकन आप देख रहे हैं इसको बोलते हैं आइकन और ये सब है सॉफ्टवेयर। यहाँ पे दोस्तों ये सर्च बार है, आप किस, किसी भी चीज़ को सर्च कर सकते हैं, यानी कि जो सॉफ्टवेयर आपको नहीं मिल रहा है उसे आप सर्च करके यहाँ से खोज सकते हैं। इसको बोलते हैं दोस्तों टास्क व्यू, यानी कि जितने भी सॉफ्टवेयर या जो जो आप ओपन करके रखें वो सब यहाँ से आप इजीली देख पाएंगे, जैसे कि फ़ोन में आप देखते होंगे। उसके बाद दोस्तों ये सब सारे टास्क बार कहलाते हैं। इसमें हमने सारे जितने भी हमारे यूज़ के सॉफ्टवेयर हैं उसे हमने पिन करके रखा है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं बैटरी का आइकन है, यहाँ पे वाईफाई, यहाँ पे स्पीकर, यहाँ पे लैंग्वेज, टाइम और यहाँ पे कोई भी नोटिफिकेशन अगर हमें मिलता है तो वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। अब दोस्तों उम्मीद करते हैं कि अब आप laptop के स्क्रीन के बारे में सारा जानकारी आपको मिल चुका होगा। अब आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा कि इसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं या फिर ये क्या है। तो आपका सारा डाउट ये भी क्लियर हो चुका होगा स्क्रीन के बारे में, डिस्प्ले के बारे में। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि laptop को किस तरीका से ऑफ करते हैं या फिर शट डाउन करते हैं। दोस्तों इसके दो तरीका हैं। कीबोर्ड में दोस्तों अगर एक साथ आप अल्ट और एफ फोर को दबाते हैं तो ये ऑफ का ऑप्शन आ जाएगा। जैसे कि देख, देखते हैं अल्ट और एफ फोर दबा दिए, यहाँ पे देखिए शट डाउन आ गया और यहाँ पे ओके करेंगे तो ये शट डाउन हो जाएगा। दोस्तों हम अभी ओके पे क्लिक नहीं करेंगे क्योंकि अगर ओके पे क्लिक कर देंगे तो ये जो सेशन चल रहा है ये ऑफ हो जाएगा, यानी कि बंद हो जाएगा। इसलिए हम इसे बाद में देखेंगे या फिर अगर आप चाहें तो ट्राई कर सकते हैं अपने laptop के ऊपर, ठीक है। तो ओके करेंगे तो आपका ये सिस्टम ऑफ हो जाएगा। ये है पहला तरीका। दूसरा तरीका दोस्तों आपको स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए पावर का ऑप्शन है, पावर पे क्लिक कर देना है। पावर पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे तीन ऑप्शन आएगा, स्लीप, शटडाउन और स्टार्ट।
रीस्टार्ट का मतलब होता है दोस्तों लैपटॉप ऑफ हो जाएगा, फिर से अपने आप ही खुद वो ऑन भी हो जाएगा। शटडाउन का मतलब होता है दोस्तों ये लैपटॉप ऑफ हो जाएगा, ये दोबारा ओपन नहीं होगा। ओपन करने के लिए आपको बटन को प्रेस करना होगा, फिर ये ऑन होगा। स्लीप मोड का होता है दोस्तों मतलब कि अगर आप अपने लैपटॉप को कुछ देर के लिए बंद करना चाहते हैं लेकिन चालू ही रहेगा इंटरनल रूप से, सिर्फ इसका डिस्प्ले का लाइट चला जाएगा, ये स्लीप मोड में आ जाएगा, यानी कि जिस तरीक़ा से रेस्ट में ये लैपटॉप एक हिसाब से हो जाएगा। तो स्लीप मोड में आप क्लिक करके स्लीप मोड में भी डाल सकते हैं। तो ये था शटडाउन करने के तरीका और किस तरीका से शटडाउन किया जाता है आप देख सकते हैं। उसके बाद है दोस्तों हमने अगला टॉपिक बताया था आपको लैपटॉप को ऑन कैसे करते हैं। मान लीजिए दोस्तों ये लैपटॉप ऑफ है, ठीक है, तो आपको अपने लैपटॉप पे राइट या लेफ्ट किसी भी साइड अलग-अलग कंपनी में अलग-अलग साइड हो सकता है, एक छोटा सा बटन होता है, उस बटन को आप क्लिक करेंगे सिंगल क्लिक, तो ये laptop on हो जाता है, ठीक है। तो इस तरीक़ा से आप अपने लैपटॉप को ऑन कर पाएंगे। अब बात आता है दोस्तों वीडियो को प्ले कैसे करें। जैसे कि दोस्तों मेरे पास कोई वीडियो है, यहाँ पे देखिए मेरे पास एक वीडियो है यहाँ पे, तो इस वीडियो को हम प्ले करके आपको दिखाने वाले हैं किस तरीक़ा से प्ले करते हैं। तो चलिए ये वाला वीडियो हम प्ले कर लेते हैं।
तो गाइज ये वीडियो होने वाला लाएंगे तो किस तरीका से लाएंगे, अगर जो कि मैकबुक का लुक देता है।
हाय गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपना चैनल Technical Kaise में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एआई वीडियो कैसे एडिट करते हैं, ए और एआई वीडियो यूट्यूब पे डालने पे मोनेटाइज होगा या नहीं। इस
तो दोस्तों देख सकते हैं कुछ इस तरीक़ा से आपको प्ले करना होता है, अपने वीडियो को कुछ इस तरीक़ा से प्ले कर सकते हैं। ये तो डबल क्लिक करके हमने प्ले किया था। दूसरा तरीका है दोस्तों, जो भी बटन आपको मान लीजिए ये वीडियो आपको प्ले करना है, इस पर सेलेक्ट कर दिए, आपको राइट क्लिक कर देना है अपने टच पैड पे या फिर माउस पे और प्ले पे क्लिक कर देना है, तो ये प्ले हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीक़ा से आप अपने लैपटॉप में वीडियो को प्ले कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि इसमें म्यूजिक यानी कि सिर्फ एम पी थ्री को कैसे हम चला सकते हैं। इसके लिए दोस्तों अपने लैपटॉप में आपको चले आना है माई पीसी में। आपके पास अगर कोई ऑडियो फाइल है, यानी कि कोई भी आप जिससे आप ऑडियो फाइल है या फिर म्यूजिक है, जैसे कि ये म्यूजिक है और हमने यहाँ पे कोई बहुत सारा सॉन्ग रखा है दोस्तों, तो इस तरीक़ा से ये मेरे पास सॉन्ग है दोस्तों। इस पर अगर आप डबल क्लिक करते हैं तो ये ऑटोमेटिक प्ले हो जाएगा, या फिर राइट क्लिक करिए और जो भी सॉन्ग सुनना चाहते हैं उस पर पहले लेफ्ट फिर राइट, और यहाँ पे देखिए दोस्तों प्ले का ऑप्शन आ जाएगा, ये फिर प्ले हो जाएगा। दोस्तों हम प्ले करके आपको नहीं दिखा सकते क्योंकि कॉपीराइट का इश्यू होता है यूट्यूब पे, इसीलिए हम यहाँ पे प्ले नहीं कर पाएंगे।
लेकिन आप प्ले पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये प्ले हो जाएगा। तो दोस्तों अब हम उम्मीद करते हैं कि आप ऑडियो वीडियो को प्ले करना सीख चुके होंगे। अब नेक्स्ट जो टॉपिक था मेरा दोस्तों, फोल्डर बनाना। जैसे कि दोस्तों ये डेस्कटॉप है, इस पर हम फोल्डर बनाना सीखेंगे। व्यू है, सॉफ्टवेयर है, रिफ्रेश है और यहाँ पे देखिए न्यू है। न्यू पे दोस्तों आपको सिंगल क्लिक कर देना है। सिंगल क्लिक करते ही फोल्डर का ऑप्शन आ जाता है। फोल्डर यहाँ पे देखिए, अगर आप इस फोल्डर का नाम देना चाहते हैं तो कुछ भी एक्स वाई जेड आप फोल्डर का नाम दे सकते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरीक़ा से आपका फाइल बन जाएगा। नाम देने के बाद दोस्तों आपको इंटर क्लिक कर देना है। इंटर जैसे ही क्लिक कर दीजिएगा या फिर इस कर्सर को आप साइड में क्लिक कर दीजिएगा तो ये इस फोल्डर का नाम हो जाएगा और ये फोल्डर बन जाएगा आपके डेस्कटॉप पे। ठीक है, देखिए देख सकते हैं कुछ इस तरीक़ा से। अगर आप मूव करना चाहते हैं तो इसको पकड़ के, जैसे कि यहाँ पे कर्सर गया, इसे आप लेफ्ट क्लिक करके इसे आप दायां बायां कर सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ से यहाँ शिफ्ट कर दिया। ठीक है, तो आप फोल्डर बनाना भी सीख चुके होंगे। अब दोस्तों हम सीखेंगे कि किस तरीक़ा से laptop में कुछ भी चीज़ को डिलीट करते हैं। जिस तरीक़ा से अपने फ़ोन में डिलीट करते हैं कोई भी इमेज वीडियो, तो laptop में कैसे डिलीट होता है। जैसे कि हमने इस फोल्डर को ही डिलीट करके हम आपको डेमो के तौर पे दिखाते हैं। इस पर डिलीट करने के लिए दोस्तों इस पर सेलेक्ट कर दीजिए और कीबोर्ड में एक डिलीट का बटन होता है उस पर क्लिक कर दीजिए तो ये डिलीट हो जाएगा। ये दूसरा मेथड है, पहला मेथड है। दूसरा मेथड ये है दोस्तों, इस पर आपको राइट क्लिक करना है, फिर लेफ्ट क्लिक करना है माउस के थ्रू और यहाँ पर देखिए डिलीट का ऑप्शन है तो ये डिलीट हो जाएगा। ठीक है, डिलीट हो गया, डिलीट हो गया दोस्तों। अब आप laptop में किसी भी आइटम को डिलीट करना जान गए होंगे। लेकिन दोस्तों अगर बाय चांस आप वो फाइल डिलीट कर दिए जो आप नहीं करना चाहते थे और उसे आप दोबारा से वापस लेना चाहते हैं तो इसे आप कैसे वापस ले पाएंगे, इसका भी दोस्तों एक मेथड है, एक तरीका है laptop में। यहाँ पे देखिए रिसाइकिल बिन लिखा हुआ है, इस पर आपको डबल क्लिक करके ओपन कर लेना है। यही वाला फाइल था जिसको हम अभी डिलीट किए थे, इस पर आपको डबल क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए रिस्टोर का ऑप्शन मिल जाएगा, रिस्टोर पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ से ये फाइल मूव हो जाएगा, यानी कि रिकवर हो जाएगा आपका फाइल आपके डेस्कटॉप पे, यानी कि जहाँ से आपने डिलीट किया था वहीं पे आपको ये फाइल देखने को दोबारा से मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये फाइल आ गया होगा। चलिए यहाँ पे देखिए, यहाँ से तो हट गया, इसे क्लिक करते हैं, यहाँ पे देखिए आ चुका है दोबारा से। इसी फाइल को हमने अभी डिलीट किया था। ठीक है, तो दोस्तों फाइल बनाना, फोल्डर बनाना, फोल्डर को डिलीट करना, उसे वापस करना, इतनी चीज़ आप सीख चुके होंगे। अगर दोस्तों आपको अभी तक मज़ा आ रहा है इस वीडियो में तो वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ लाइक और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों अगर आपका कोई भी टॉपिक अगर छूट रहा है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, नेक्स्ट वीडियो हम उस टॉपिक पे ऊपर वीडियो जल्द ही बना देंगे। अब दोस्तों बात करते हैं कि laptop में हम जो है सो डिलीट करना और उसे वापस करना सीख चुके हैं। अब दोस्तों बात करेंगे कि जैसे कि ये सारा बहुत सारा सॉफ्टवेयर आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा जिससे आइकन है। मान लीजिए दोस्तों ये वाला सॉफ्टवेयर है फायरफॉक्स, इसको हम डबल क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। अगर आप सिंगल क्लिक करेंगे तो ये ओपन नहीं होगा।
तो laptop के अंदर कोई भी सॉफ्टवेयर का अगर आप ओपन करना चाहते हैं तो आपको डबल क्लिक करना होगा, उसके ऊपर फिर ये ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों अब तक आपने laptop में सॉफ्टवेयर को ओपन करना सीख चुके होंगे कि किस तरीक़ा से ओपन किया जाता है। दोस्तों बहुत सारे लोगों को ये सब चीज़ आता होगा, लेकिन दोस्तों हमने बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक इस वीडियो को बनाने वाले हैं कोर्स के जैसा, जैसे कि आपको जिसको नहीं भी आता होगा तो आप शुरू से सीख चुके हैं, सीख, सीख सकते हैं। जैसे कि हमने पहले ही आपको बताया था ए टू जेड इस वीडियो में होने वाला है, यानी कि आपको ये वीडियो देखने के बाद बेसिक से लेकर एडवांस तक के हर चीज़ आपको हम बताने वाले हैं। ठीक है, अब दोस्तों बात आता है कि हम laptop में एम एस पेंट यानी कि पेंट कैसे बना सकते हैं, पेंट को कैसे ओपन कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको कीबोर्ड पे प्रेस करना है विंडो प्लस आर, एक साथ आपको बटन प्रेस करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर लिखना है पी ब्रश। पी ब्रश जैसे ही लिखेंगे तो कुछ इस तरीक़ा से आ जाएगा। देखिए यहाँ पे रन पेज है, रन पेज है, इस पर हम पी ब्रश लिख दिए और ओके पे क्लिक कर दिए तो laptop के अंदर पेंट ओपन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए पेंट लिखा हुआ है, पेंट यानी कि laptop के अंदर पेंट करने की सॉफ्टवेयर होता है जिस पे आप पेंट कर सकते हैं और इसे काफ़ी अट्रैक्टिव चीज़ आपको क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों ये पेंट ओपन हो चुका है। अब हम यहाँ पे बहुत सारे चीज़ आपको बनाकर दिखाने वाले हैं। जैसे कि बहुत सारे लोगों को घर बनाना बहुत ही पसंद होता है, तो चलिए एक घर बनाना ही अभी सीख लेते हैं। तो ये दोस्तों हमने घर का दरवाज़ा या फिर चार दीवार आप कह सकते हैं कि बना दिया है। ठीक है, अब इसके ऊपर दोस्तों छत देने की आवश्यकता है, तो कुछ इस तरीक़ा से आप इसे छत बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए छत बनाने की हमने पूरी तरीक़ा से कोशिश किया है। ये देखिए ये घर बन चुका है, ये छत भी बन चुका है, अब इसका छत बन चुका है। ठीक है, अब दोस्तों छत में एक गोला सा सर्किल जैसा बना देते हैं ताकि ये देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव लगे। और दोस्तों घर में एक दरवाज़ा भी होता है, तो चलिए यहाँ पे एक दरवाज़ा बना लेते हैं, छोटा सा दरवाज़ा। ठीक है दोस्तों, तो ये दरवाज़ा बन चुका है। अब दोस्तों बहुत सारे फूल होता है घर के आजू बाजू, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, फूल जैसा आइकन कोई अगर हो तो हम यहाँ पे लेंगे। जैसे कि फूल जैसा तो नहीं है दोस्तों, स्टार स्टार है, तो चलिए स्टार स्टार ही दे देते हैं ताकि लगे कि ये फूल जैसा आइकन बन रहा है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीक़ा से आप पेंट बना सकते हैं, काफ़ी अट्रैक्टिव लगेगा देखने में। तो इस तरीक़ा से आप पेंट भी कर सकते हैं और पेंट को ओपन कर सकते हैं, यूज भी कर सकते हैं। इतने सारे टूल दिए हुए हैं, इतने सारे कलर हैं, इसमें से आपको हम टूल के बारे में हम बताना शुरू करते हैं। जैसे दोस्तों ये घर है और आप इस पर लिखना चाहते हैं पेंट में, तो जैसे कि यहाँ पे हम टेक्स्ट पे लिखना चाहते थे, ए वाले ऑप्शन पे चले जाइए और यहाँ पे हम लिख देंगे हाउस।
हाउस या कुछ लोग अगर होम लिखना चाहते हैं तो होम भी लिख सकते हैं, होम, ठीक है। अगर मान लीजिए कि आपको लग रहा है कि ये बहुत पतला में है तो इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है, साइज को यहाँ से बढ़ा देना है, बीस हम कर दिए, बीस हो गया। और बोल्ड करना चाहते हैं बोल्ड कर सकते हैं। अगर आपको नहीं दिख रहा है तो इसे क्या करना होगा, बड़ा कर दीजिए है, बड़ा कर देना है, ये आ जाएगा, ठीक है। कलर भी चेंज कर सकते हैं, जैसे रेड में चाहिए तो रेड कलर, ब्लू में चाहिए ब्लू कलर, जो कलर आपको पसंद आ रहा है आप ले सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हम यहाँ पे रेड रहने देंगे अभी। अब दोस्तों ये घर है, घर में कलर भी होता है दीवार का अलग अलग। तो चलिए हम यहाँ पे देखिए ये बाल्टी है, बाल्टी है, इसका नाम है दोस्तों फिल विथ कलर। इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे और जो कलर आप डालना चाहते हैं, जैसे कि दोस्तों ये सर्किल है तो इसे हम आ, ग्रीन येलो कर देते हैं, ठीक है, येलो हो गया। ये जो एक सर्किल बना हुआ है इसे हम ग्रीन कर देते हैं तो ये ग्रीन हो गया। और यहाँ पे देखिए स्काई कलर का दीवार दे देते हैं और रेड कलर का गेट बना देते हैं, ठीक है, तो ये गेट बन गया। तो दोस्तों कुछ इस कुछ इस तरीक़ा से आप पेंट को आ, पेंट के थ्रू अट्रैक्टिव थंबनेल या फिर अट्रैक्टिव पेंट बना सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीक़ा से आप बनाएंगे तो काफ़ी अट्रैक्टिव देखने को मिल जाएगा और इस तरीक़ा से आप पेंट भी बना सकते हैं। और उम्मीद करते हैं कि दोस्तों आप पेंट बनाना सीख चुके होंगे। अब बात आता है दोस्तों कि मान लीजिए कुछ ऐसा पॉइंट है जिसे आप मिटाना चाहते हैं, तो देखिए इरेजर बटन है ये इरेजर का, ठीक है। तो यहाँ पे आप इरेज कर सकते हैं, जैसे कि हम यहाँ पे मिटा दिए, ठीक है, यहाँ पे हम मिटा दिए, तो ये सब क्या हो गया, मिट रहा है। मिटने के बाद दोस्तों आप यहाँ देखिए ये मिटा दिए, तो इस तरीक़ा से आप मिटा सकते हैं किसी भी फालतू वाले पार्ट को। तो इस तरीक़ा से दोस्तों आप एम एस पेंट का यूज करना या फिर एम एस पेंट को कैसे यूज करते हैं या फिर ओपन करते हैं, अभी आप ये सीख लिए होंगे, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं रिज्यूम कैसे बनाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसे कट कर देंगे और यहाँ से डाउन सेव कर देंगे। आप दोस्तों जब आप करेंगे इसे आप ज़रूर से ज़रूर सेव करेंगे। दोस्तों आपको बता दें रिज्यूम बनाना चाहते हैं उसके लिए आपको विंडो प्लस आर क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको जिस तरीका से पी ब्रश लिखे थे उसी तरीका से विन वर्ड आपको लिख देना है, ठीक है। विन वर्ड आपको लिखना है और यहाँ से एम एस ऑफिस खुल जाएगा और एम एस ऑफिस के थ्रू आपका रिज्यूम बनता है दोस्तों। तो एम एस ऑफिस पहले इसे ओपन होने देते हैं, फिर ये जैसे ही ओपन हो जाएगा तो हम रिज्यूम बनाना सीखेंगे। रिज्यूम बनाने के दोस्तों दो तीन तरीके होते हैं, इसमें से आप जो भी तरीका अप्लाई करेंगे आपके लिए वो बेहतर होगा। अगर आप जल्दीबाजी में बनाना चाहते हैं, शॉर्टकट में बनाना चाहते हैं, तो हम आपको वो भी बता देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये सारे फाइल का नाम है कुछ इस तरीक़ा से ये आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों आप चाहते हैं कि हम किस तरीक़ा से रिज्यूम बनाएं बनाएं या फिर बना पाएंगे, तो सबसे पहले दोस्तों इसको क्या करना है, आपको हेडलाइन दे देना है, ठीक है, रिज्यूम का।
रिज्यूम हो गया, इसे हम सेलेक्ट कर लेंगे और इसे जो है सो हम बीच में रख लेंगे। बीच में रखने के लिए दोस्तों ये वाला सर्किल को, ये वाला देखिए ऑप्शन है, इस वाले ऑप्शन को आप जैसे क्लिक करेंगे ये पेज के बीचों बीच हो जाएगा, ठीक है। अगर आप इसे बोल्ड करना चाहते हैं कंट्रोल बी दबाएंगे ये बोल्ड हो जाएगा, कंट्रोल you दबाएंगे तो अंडरलाइन हो जाएगा, ठीक है। तो ये रिज्यूम हो गया। अब दोस्तों स्पेस, डबल स्पेस डालेंगे हम और हम चले आएंगे इस तरीक़ा से। यहाँ पे दोस्तों आपको नेम होना चाहिए। सबसे पहले किसी भी चीज़ का नेम होता है, तो कोई भी जॉब अप्लाई के लिए आपका जो रिज्यूम बनेगा उसमें नेम होगा, नेम, ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों फादर्स नेम, उसके बाद दोस्तों मदर्स नेम, उसके बाद दोस्तों आपका मोबाइल नंबर। ये दोस्तों अलग-अलग तरीका का फॉर्मेट होता है, आप जहाँ भी जाएंगे बहुत सारे फॉर्मेट होते हैं इसका, आप किस फॉर्मेट में बनाना चाहते हैं ये आप पे डिपेंड पड़ता है। उसके बाद दोस्तों ईमेल आईडी, ठीक है। ईमेल आईडी के बाद दोस्तों आपका एड्रेस, एड्रेस हो गया दोस्तों, ये आपको एड्रेस लिखना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको एडुकेशन, एडुकेशन यहाँ पे दोस्तों आप एडुकेशन के सामने कॉलम भी बना सकते हैं। कॉलम बनाने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे देखिए इंसर्ट है और इंसर्ट में टेबल दिया हुआ है, तो इस तरीक़ा से जितने टेबल को आप सेलेक्ट करेंगे इस तरीक़ा से आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए टेबल बन गया। तो यहाँ पे मैट्रिक, फिर यहाँ पे इंटर और पासिंग ईयर, परसेंटेज, डिवीजन या फिर पासिंग ईयर, ये सब आप डाल सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीक़ा से आपका बन जाएगा ये रिज्यूम, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको डिस्क्लेमर लिखना होगा कि आपको क्या हॉबी है और क्या पसंद है आपका, वो भी चीज़ आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिखना होगा डेट, उसके नीचे दोस्तों प्लेस और स्पेस लगाना है आपको, और उसके बाद दोस्तों सिग्नेचर, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे देख सकते हैं सिग्नेचर भी हो गया और डेट भी हो गया, ठीक है। तो इस तरीक़ा से आप अपने रिज्यूम को बना सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों हमने काफ़ी अट्रैक्टिव तो नहीं बनाया है, लेकिन आप इस तरीक़ा से बना सकते हैं काफ़ी अट्रैक्टिव, ठीक है। अगर आप इसे देखना चाहते हैं कि ये कैसा दिखेगा तो रिव्यू में जाइए, यहाँ पे व्यू में, और यहाँ पे देखिए दोस्तों एक ऑप्शन होता है देखने का, आ, यहाँ नहीं दिख रहा है, कहाँ से दिखेगा। चलिए दोस्तों एक शॉर्टकट तरीका है, कंट्रोल पी दबाना है। कंट्रोल पी दबाएंगे तो एक प्रीव्यू आपको सामने मिल जाएगा। इस तरीका से दोस्तों आपका ये बना हुआ है, ठीक है। इस तरीका से आपका रिज्यूम बना हुआ है। तो इसे आप जूम भी कर सकते हैं। जूम करने के लिए दोस्तों यहाँ पर देखिए जूम का ऑप्शन दिया हुआ है, तो इस तरीका से आप जूम कर सकते हैं, ठीक है। तो आपका रिज्यूम कुछ इस तरीका से बन के निकलेगा। तो दोस्तों अब आप रिज्यूम बनाना भी सीख चुके होंगे कि आपके laptop में रिज्यूम कैसे बनेगा या फिर खुद का laptop से आप अपना रिज्यूम कैसे बना पाएंगे। तो इस तरीक़ा से आप अपना रिज्यूम ईजिली बना पाएंगे।
तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आप अपने से खुद से रिज्यूम बनाना सीख चुके होंगे। अब चलिए यहाँ से क्लोज करते हैं, यहाँ से डाउन सेव कर देते हैं हम। आप दोस्तों ज़रूर से ज़रूर सेव पे क्लिक करें, क्योंकि दोस्तों हम यहाँ पे बताने के लिए आपको दिखा रहे हैं तो हम यहाँ पे सेव नहीं कर, कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन आपको सेव करना है ताकि आपको आगे भी वो इस तरह का फॉर्मेट बन जाएगा, तैयार हो जाएगा, तो आगे भी काम वो आएगा। अब दोस्तों बात आता है कि हम अपने laptop में power point presentation slide show क्या होता है, किस तरीक़ा से ओपन करते हैं, किस तरीक़ा से इसे बनाया जाता है, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों क्लिक करना है Microsoft पावर पॉइंट, इस पर क्लिक कर देना है। ये देखिए पावर पॉइंट के नाम से ओपन हो जाता है। कुछ इस तरीक़ा से दोस्तों ऑप्शन आपके स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं जिसके थ्रू आप अपने एनिमेशन प्रेजेंटेशन को अट्रैक्टिव या फिर इफेक्टिव बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए न्यू स्लाइड है, जिस तरीका के स्लाइड आपको चाहिए, जैसे कि हमने आपको शुरुआत में जो स्लाइड दिखाया था टॉपिक या फिर ए टू जेड वाला, तो हमने यहीं से क्रिएट किया था, ठीक है। ये वाला हमने ओनली टाइटल पे लिया है, इसके पहले वाले ये है, इसे हम डिलीट कर देंगे, ठीक है। डिलीट कर दिए स्लाइड को। यहाँ पे दोस्तों डिज़ाइन है, डिज़ाइन पे चले जाएंगे, बहुत सारा डिज़ाइन दिया हुआ है, कुछ इस तरीक़ा से डिज़ाइन आपको मिल जाएगा। फिर दूसरा डिज़ाइन ये है, तीसरा डिज़ाइन ये है, चौथा डिज़ाइन दोस्तों आपको ये मिल जाएगा, इसी पे हमने बनाया था दोस्तों यही डिज़ाइन लेके। चौथा कुछ इस तरीक़ा से डिज़ाइन आपको मिलेगा, पांचवा कुछ इस तरीक़ा से डिज़ाइन मिलेगा। बहुत सारे अलग अलग प्रकार के डिज़ाइन हैं, जो भी आपको पसंद आता है उसे आप सेलेक्ट करके अपना काम को कर पाएंगे। तो चलिए एक प्रेजेंटेशन हम बनाते हैं computer course के नाम से, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे देखिए computer course हमने लिख दिया है। अगर आप इसे बोल्ड करना चाहते हैं सेलेक्ट कर लीजिए, होम में चले आइए, यहाँ पे देखिए बी है, बी का मतलब बोल्ड होता है, इसे आप बोल्ड पे क्लिक कर दीजिए। ये हो गया मेरा पहला स्लाइड, ठीक है। अब दूसरा लेने के लिए हम ये चले जाएंगे, यहाँ है टाइटल एंड कंटेंट पे क्लिक कर देंगे। टाइटल पे दोस्तों computer course है, यहाँ पर लिख देते हैं कुछ भी, ऑनलाइन क्लास, ठीक है दोस्तों। तो ये ऑनलाइन क्लास हमने लिख दिया है। बोल्ड करना चाहते हैं तो जो पिछले बार हमने तरीका बताया था वो तरीका को आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों देखिए बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। ये है टेबल का, ये है चार्ट का, ये है दोस्तों ग्राफिक्स का, और ये मीडिया, ये क्लिप आर्ट का है, ये पिक्चर है। मान लीजिए कोई ऐसा स्लाइड बना रहा है जैसे कि ऑनलाइन क्लास है, तो हम यहाँ पे एक पिक्चर ले लेंगे जिसके थ्रू पता चलेगा कि हम किस बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम चले जाएंगे एडिटिंग में और यहाँ पे हम ले लेंगे फ्री इमेज, और यहाँ से दोस्तों मान लीजिए ऑनलाइन क्लास है तो इसके लिए चाहिए एक laptop कंप्यूटर जिसके थ्रू हम अपने क्लास को कर पाएंगे या फिर करवा पाएंगे, ठीक है। तो ये laptop हो गया, कंप्यूटर हो गया, ठीक है। तो पिक्चर को भी आप ले सकते हैं, टेक्स्ट को भी ले सकते हैं। तो कुछ इस तरीक़ा से आप प्रेजेंटेशन को बना सकते हैं। अब बात आता है दोस्तों, ये जो हमने टेक्स्ट लिखा है, टेक्स्ट को आप चाहते हैं कि नाचते हुए आए या फिर ट्रांजिशन लगाना चाहते हैं, एनिमेशन लगाना चाहते हैं, कैसे लगा सकते हैं। जैसे कि हमने फ्लाई इन को ज़्यादा यूज़ करते हैं, देखिए ये कुछ इस तरीक़ा से आएगा, ठीक है, फ्लाई इन करते हुए आएगा। जैसे देखिए नीचे से ऊपर आ रहा है, ठीक है। इसे आपको स्प्लिट भी कर सकते हैं, जो आपको पसंद है उस तरीक़ा से आप लेके उसे आप यूज़ कर पाएंगे अपने स्लाइड शो में। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है, जब ये आप प्रेजेंटेशन बना लेंगे और दोस्तों उसमें आप समय भी सेट कर सकते हैं कि ऑटोमेटिक आपको क्लिक ना करना पड़े, ऑटोमेटिक इस समय के बाद यह बदलता रहेगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आता है स्लाइड शो, ठीक है। स्लाइड शो में दोस्तों बहुत ही काफ़ी चीज़ के बारे में आपको जानकारी मिलेगा। जैसे कि आपने प्रेजेंटेशन, एनिमेशन जितना कुछ भी होता है पावर पॉइंट के थ्रू बना लिया, ठीक है। अब बारी आता है कि इसे आप कैसे किसी के सामने प्रेजेंट करेंगे। जैसे कि हमने अपना एक शुरुआती में बना के आपको बताया था टॉपिक वाइज टॉपिक, ठीक है। तो हम चले आएंगे स्लाइड शो में। स्लाइड शो में आने के बाद यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन आता है फ्रॉम बिगिनिंग, इस पर दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके से स्क्रीन आ जाएगा। या तो आप माउस के थ्रू क्लिक करिए दूसरा पेज आएगा, या फिर इंटर बटन कीबोर्ड में दबाइए तो नेक्स्ट ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो इस तरीक़ा से आप देख सकते हैं आता है। हमने दो ही पेज बनाया था इसीलिए दो पेज ही आया, तो आप ज़्यादा पेज लेके भी बना सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो दोस्तों इस वीडियो में आपने पावर पॉइंट के through presentation, slide show, text और इमेज डालना भी सीख चुके होंगे, साथ ही साथ ट्रांजिशन और एनिमेशन भी आप सीख गए होंगे। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं photoshop को ओपन कैसे करते हैं या फिर यूज कैसे करते हैं, ठीक है। यहाँ से फिर हम क्लोज करते हैं, पावर पॉइंट को क्लोज कर देते हैं। अब दोस्तों विंडो प्लस are हमें क्लिक करना होगा और यहाँ पर लिखना होगा photoshop। photoshop लिखने के बाद दोस्तों ओके पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे दोस्तों photoshop का सॉफ्टवेयर जो है हमारे laptop में अगर इंस्टॉल होगा तो ये ओपन हो जाएगा, अगर नहीं होगा इंस्टॉल तो नहीं ओपन हो जाएगा। स्क्रीन सामने दिखा जाएगा कि आपके laptop में इंस्टॉल नहीं है, लेकिन दोस्तों हमारे laptop में इंस्टॉल है इसलिए ये ओपन होगा कुछ इस तरीक़ा से। आपके भी laptop में भी अगर इंस्टॉल होगा तो कुछ इस तरीक़ा से ओपन हो सकता है। और दोस्तों अलग-अलग वर्जन पे अलग-अलग डिज़ाइन या फिर लोगो होता है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए ये जो है सो photoshop ओपन हो रहा है। इस photoshop का दोस्तों जो काम कहाँ आता है इसके बारे में पहले आपको जानकारी होना चाहिए। दोस्तों आपको बता दें जितने भी फोटो स्टूडियो होता है उसमें इसी सॉफ्टवेयर का यूज होता है, क्योंकि दोस्तों इसमें आप काफ़ी अट्रैक्टिव फ़ोटो बना सकते हैं, एडिटिंग कर सकते हैं, यानी कि ये सॉफ्टवेयर फ़ोटो बनाने के लिए ही यूज में आता है। इसमें आप किसी भी तरीके का वीडियो बना सकते हैं, सॉरी फ़ोटो बना सकते हैं, उसमें एडिटिंग कर सकते हैं या फिर बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हैं। इतने सारे टूल है दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं इतने सारे टूल है। इस टूल में दोस्तों आप जो भी करना चाहते हैं अपने फ़ोटो में, सारे ज़रूरत के टूल यहाँ पे दिया हुआ है। तो इस टूल के थ्रू आप अपने फ़ोटो में एडिटिंग कर सकते हैं और अट्रैक्टिव बना सकते हैं, या आप इस टूल की मदद से अपने फ़ोटो को एचडी क्वालिटी भी बना सकते हैं। गोरे को काले कर सकते हैं, काले को गोरे कर सकते हैं, बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, टेक्स्ट डाल सकते हैं और दोस्तों फेस को स्मूथ, ब्राइटनेस और जो भी चीज़ चाहे आप कर सकते हैं यहाँ से। तो दोस्तों इस तरीक़ा से आप photoshop को भी यूज़ कर सकते हैं और ओपन कर सकते हैं। ये रहा उसका टूल। अब बाकी यहाँ पे इसका फंक्शन, इतने सारे ऑप्शन दिया हुआ है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों आप photoshop को भी ओपन करना और यूज़ करना सीख चुके होंगे। ठीक है दोस्तों, अब बात आता है कि laptop में इंटरनेट चलाएं कैसे। अब दोस्तों इंटरनेट चलाने के लिए चाहिए वाईफाई। तो यहाँ पे दोस्तों वाईफाई है, लेकिन वाईफाई को कनेक्ट करना होगा, यानी कि अपने laptop में इंटरनेट देना होगा ताकि ये आगे के काम के लिए चालू रहे और आपका काम भी हो जाए इंटरनेट पे। तो इसके लिए दोस्तों वाईफाई कनेक्ट करना होता है। तो दोस्तों वाईफाई कैसे कनेक्ट करते हैं इस बारे में हम अभी देखेंगे। तो दोस्तों जब आपके पास वो वाईफाई होगा, हॉटस्पॉट होगा, तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ठीक है, और जो भी अवेलेबल वाईफाई होगा उसका सारा लिस्ट आ जाएगा। यहाँ पे देखिए आपको कुछ इस तरीक़ा से देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों इस तरीक़ा से हमने अपने हॉटस्पॉट का नाम Technical Kaise लिखा हुआ है। अगर दोस्तों हमें इस पे कनेक्ट का ऑप्शन दिख रहा है कहीं पर, तो जैसे कि यही वाला है, इस पर हमको कनेक्ट पे क्लिक करना है तो ये कनेक्ट हो जाएगा। ठीक है, पासवर्ड डालेंगे कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम आ, ये जो बॉक्स है उस पर क्लिक कर देंगे ताकि नेक्स्ट टाइम से ये ऑटोमेटिक जो है सो सेलेक्ट हो जाए और कनेक्ट हो जाए, और कनेक्ट पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए कनेक्ट हो जाएगा। कनेक्ट होने के बाद दोस्तों इसका आइकन चेंज हो जाएगा और यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा। जैसे आप कर्सर ले जाएंगे तो वाईफाई का नाम लिखा हुआ आ जाएगा और यहाँ पे इंटरनेट एक्सेस लिखा हुआ आ जाएगा। तो अब दोस्तों आप अपने laptop में वाईफाई कनेक्ट करना सीख चुके होंगे। अब आपको इस laptop में वाईफाई करने में कोई समस्या नहीं आना चाहिए। अब बात आता है दोस्तों कि laptop में इंटरनेट कैसे चलाएं। जब laptop में वाईफाई कनेक्ट हो गया, अब दोस्तों इसमें इंटरनेट चलाना इजी हो सकता है। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे डबल क्लिक करके। जैसे कि हमने आपको पिछली बार बताया था, किसी भी सॉफ्टवेयर को ओपन करने के लिए डबल क्लिक करना होता है, तो आपको डबल क्लिक करके ओपन करना होगा। ठीक है, तो इस तरीक़ा से आप अपने laptop में क्लिक करके किसी भी सॉफ्टवेयर पे ओपन कर सकते हैं उस सॉफ्टवेयर को। ठीक है दोस्तों, तो हम देखिए यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेते हैं, यहाँ से मैक्सिमाइज कर लेते हैं, फुल स्क्रीन हो गया। अब आपको यहाँ पे क्या सर्च करना है वो आपको सोचना होगा। जैसे कि हम यहाँ पे महात्मा गांधी सर्च कर लेते हैं या फिर ताजमहल। चलिए महात्मा गांधी, महात्मा गांधी हम यहाँ पे टाइप कर देंगे तो यहाँ पे देखिए महात्मा गांधी से जुड़ी हुई जितने भी इंटरनेट पे जानकारी होगा वो हमें अपने स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा। जैसे कि दोस्तों उनका जन्म जो है दो अक्टूबर अट्ठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को पोरबंदर में हुआ था। ये सब जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। या फिर और भी चीज़ चाहे तो आपको यहाँ पे विकीपीडिया पर डिलीट क्लिक करके महात्मा गांधी के बारे में सारा डिटेल आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अगर आप चाहें तो हिंदी या फिर इंग्लिश हर चीज़ का जानकारी यहाँ पे है, हिंदी इंग्लिश जो भी आप चाहें वहाँ से क्लिक करके आप जानकारी ले पाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो आप इंटरनेट चलाना कुछ इस तरीक़ा से कर सकते हैं। जो भी आप इंटरनेट पे सर्च करेंगे उसका रिजल्ट आपके सामने होगा। और दोस्तों ये है ऑल में, अगर इमेज में जाएंगे तो महात्मा गांधी का सिर्फ फ़ोटो आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आपको किसी तरीका का फ़ोटो चाहिए महात्मा गांधी से जुड़े हुए, या फिर महात्मा गांधी का फ़ोटो आप डाउनलोड करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, प्रिंट आउट लेना चाहते हैं, तो इमेज में जाके इसको यहाँ से ईजिली डाउनलोड कर पाएंगे। इतने सारे आपको फ़ोटो देखने को मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगर आप वीडियो पे क्लिक करेंगे तो वीडियो आ जाएगा। यहाँ पे बहुत सारा वीडियो आपको गांधी जी से रिलेटेड देखने को मिलेगा। तो इस तरीक़ा से आपको इंटरनेट का यूज करना है। आप यहाँ पे कुछ भी सर्च करेंगे, जैसे कि हम यहाँ पे दोस्तों रोज़ सर्च कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, रोज़ सर्च कर लेंगे तो रोज़ के बारे में हमको यहाँ पे जानकारी मिल जाएगा। और हमें यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है ऑल, यानी कि सारा जानकारी हमें चाहिए, तो ऑल पे हम क्लिक करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए रोज़ से रिलेटेड सारा जानकारी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो इस तरीक़ा से आप किसी भी चीज़ के बारे में जानकारी ले पाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ से इसको क्लोज़ कर देते हैं और आ जाते हैं हम अपने डेस्कटॉप पे मेन स्क्रीन पे। अब बात आता है दोस्तों कि हमने आपको बताया था नेक्स्ट टॉपिक में कि laptop पे आपको online movies kaise देख सकते हैं या फिर online movies kaise देखा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आपको यूट्यूब को ओपन कर लेना होगा। यूट्यूब पे जाके हम ओपन कर लिए, यहाँ पे यूट्यूब पे क्लिक कर दिए तो यूट्यूब ओपन हो गया। ठीक है, अब आपको कोई मूवी देखना है, जैसे कि साउथ का, बॉलीवुड का, हॉलीवुड का, कुछ भी, तो यहाँ पे आपको सर्च का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको सर्च पे क्लिक कर देना है और जो भी मूवी आप देखना चाहते हैं उसका नाम आपको लिख देना है। या फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारा म्यूजिक ऑफ भोजपुरी सिनेमा इस तरीका के ऑप्शन बना हुआ है। ठीक है, लेकिन आपको चाहिए मूवी, तो यहाँ पे हम हॉलीवुड लिख देते हैं।
हॉलीवुड न्यू मूवीज हम यहाँ पे लिख दिए हैं और यहाँ पे हम सर्च कर देंगे तो हॉलीवुड का जो भी नया मूवी होगा उसका रिजल्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। उस पर आप क्लिक करके ईजिली किसी भी मूवी को देख पाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीक़ा से आप देख सकते हैं आपके सामने हॉलीवुड का सारा मूवी आ जाएगा जो भी न्यू वाला होगा। ठीक है, तो उस पर आप क्लिक करेंगे तो ये शुरू हो जाएगा, प्ले हो जाएगा और उसे आप आसानी से देख पाएंगे। दोस्तों यहाँ पे हम क्लिक करके आपको फिर से नहीं दिखा पाएंगे क्योंकि कॉपीराइट का इशू होता है यूट्यूब पे, किसी दूसरे का कंटेंट आप नहीं यूज कर सकते अपने वीडियो में, इसीलिए दोस्तों हम इस वीडियो को नहीं प्ले कर सकते। अब दोस्तों बात आता है कि आपको हमने नेक्स्ट टॉपिक में बताया था कि आपको किस तरीक़ा से ऑनलाइन फॉर्म को अप्लाई करना है, ऑनलाइन फॉर्म कैसे अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों क्रोम ब्राउज़र आपको ओपन कर लेना है। फिर से क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे और सर्च बार में आप लिखेंगे सरकारी रिजल्ट। ठीक है दोस्तों, क्या लिखेंगे? सरकारी रिजल्ट। सरकारी रिजल्ट पे आपको क्लिक कर देना है। सरकारी रिजल्ट इसलिए क्लिक करना है दोस्तों क्योंकि इस पर हर तरह का हाँ जानकारी होता है जॉब से रिलेटेड, जो भी लेटेस्ट में जब वैकेंसी होती है उसका सारा डिटेल यहाँ पे होता है। तो यहाँ से आप जो भी फॉर्म भरना चाहते हैं उस पर क्लिक कीजिए, अपना डिटेल डालिए और फॉर्म डाल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इस तरीक़ा से आप अपने फॉर्म को अप्लाई यहाँ से कर पाएंगे। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं सीबीएसई बोर्ड का टेंथ ट्वेल्थ का रिजल्ट आया है तो वहाँ से कर सकते हैं। एसएससी सीजीएल सीएचएसएल का फॉर्म आया है तो उसे आप कर सकते हैं। यहाँ पे देखते हैं एसएससी एमटीएस का एडमिट कार्ड डाउनलोड हो रहा है तो यहाँ से आप एडमिट कार्ड को भी डाउनलोड कर पाएंगे। बाकी आप यहाँ पे देखिए रिजल्ट देख सकते हैं, एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, लेटेस्ट जॉब के बारे में जानकारी है और भी बहुत कुछ है नीचे में, सारा जॉब से रिलेटेड है तो उसे आप डाउनलोड कर पाएंगे, सॉरी आप उसे अप्लाई कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब हमने बताया था नेक्स्ट में, नेक्स्ट टॉपिक था मेरा पैन कार्ड या फिर आधार कार्ड किस तरीक़ा से अप्लाई किया जाता है। सबसे दोस्तों पहले हम पैन कार्ड के बारे में बताते हैं। तो पैन कार्ड का अप्लाई करने के लिए दोस्तों PAN card apply online apply लिख सकते हैं या फिर उसका ओरिजिनल वेबसाइट है N S D L, N S D L आप क्लिक करेंगे ये वेबसाइट खुल जाएगा। वेबसाइट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए online PAN application N S D L, इस पर आप क्लिक करेंगे। बाकी का डिटेल आपको भरना होगा, आपका जो भी डिटेल है वो डाल दीजिए। यहाँ पे दोस्तों न्यू पैन, उसके बाद कैटेगरी, बिजनेस है, इंडिविजुअल है, जो भी है आप यहाँ पे डाल दीजिए। अगर आप मेल है फीमेल है वो आपको डालना होगा, श्री है श्रीमती है कुमारी है जो भी है तो आप डाल दीजिए। और बाकी का डिटेल आप यहाँ से भर भर दीजिए। और यहाँ पे देखिए सारा कुछ आपको डिटेल मांगा जाएगा। सारा कुछ भरने के बाद आपको ये कैप्चा डाल देना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको फ़ोटो और पेमेंट करना होगा और उसके बाद अप्लाई हो जाएगा। 10 से 15 दिन के अंदर ये आपके घर पे डाक के द्वारा यानी कि पोस्ट ऑफिस के द्वारा आ जाएगा। इस तरीक़ा से आप अपने पैन कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं। ये था वेबसाइट उसका एन एस डी एल। अब दोस्तों बात करते हैं कि आधार कार्ड को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। आधार कार्ड डाउनलोड करने के लिए दोस्तों आपको लिखना है आधार आधार कार्ड डाउनलोड लिखना है या फिर आधार डाउनलोड लिखना है, कुछ भी लिखेंगे इसी वेबसाइट पे आएगा। यहाँ पर देख सकते हैं डाउनलोड यूनिक आधार कार्ड के बारे में लिखा हुआ है। इसी में से किसी भी वेबसाइट पे आप क्लिक कर सकते हैं। जैसे कि डाउनलोड हमको करना है तो डाउनलोड वाला पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमें आधार से रिलेटेड जानकारी मांगा जाएगा, पूछा जाएगा, जिसे आपको भर देना है और आप इजीली डाउनलोड कर पाएंगे। माय आधार पर जाना है दोस्तों। यहाँ पे देखिए बहुत सारे आधार डाउनलोड, आधार डाउनलोड पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे देखिए आपका आधार से रिलेटेड जानकारी मांगा जाएगा। तो आप अगर जानकारी है आपको कि आधार कार्ड आपको किस तरीक़ा से डाउनलोड करना है, ऑर्डर करना है या फिर चेंज करना है, तो आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आधार नंबर मांगा जाएगा, मोबाइल नंबर मांगा जाएगा, उस पर ओटीपी आएगा और उसे आप आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं Aadhaar number, enrolment ID, virtual ID, इसमें से आपके जितना भी आईडी है इसमें से किसी भी एक पे क्लिक करके आप वो नंबर डाल दीजिए, इंटर कैप्चा कोड डाल दीजिए, सेंड ओटीपी कर दीजिए, आपके फ़ोन नंबर पे ओटीपी चला जाएगा। फिर ओटीपी आपसे मांगा जाएगा, ओटीपी डाल दीजिए, आपका आधार यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। और आधार कार्ड डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपको बता दें पासवर्ड उसमें मांगा जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं what is the password of e Aadhaar. इसमें दोस्तों होता है एज, आपके नाम के चार लेटर और लास्ट का ईयर देना है। जैसे कि किसी का नाम सुरेश है तो सुरेश में फोर लेटर लेना है और अपने जन्म जो होता है डेट ऑफ बर्थ उसका लास्ट ईयर, जैसे कि वन नाइन नाइन जीरो तो वन नाइन नाइन जीरो आपको डाल देना है, ठीक है, कुछ इस तरीक़ा से। यानी कि नाम का चार लेटर और डेट ऑफ बर्थ में ईयर का लास्ट का फोर डिजिट, फिर आपका आधार कार्ड ओपन हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब बात आता है दोस्तों कि अपना सर्टिफिकेट और, और अप्लाई कैसे करें ऑनलाइन, जैसे कि जाति, आवासीय आय। इसके लिए दोस्तों एक वेबसाइट होता है, उसका नाम है दोस्तों, यहाँ पर देखिए, अगर आपको नाम मान लीजिए, चलिए एक हम डेमो के तौर पे ये हम वेबसाइट नहीं बताने वाले हैं आप सभी को, और आपको हम अप्लाई करके दिखाएंगे किस तरीक़ा से अप्लाई होता है। जैसे कि कास्ट सर्टिफिकेट हमको अप्लाई करना है, ठीक है, तो कास्ट सर्टिफिकेट हम लिख देंगे और यहाँ पे क्लिक कर देंगे। तो आर टी पी एस इसका वेबसाइट है, तो ये ऑटोमेटिक ही बता रहा है कि आर टी पी एस पे आपको क्लिक कर देना है और आप अप्लाई यहाँ से कर पाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं Bihar right to public service, इस पर भी क्लिक करके आप अपने सर्टिफिकेट को अप्लाई कर सकते हैं। तो हमको क्या कर देना है, आर टी पी एस वाले पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे देखिए सर्विस है, यहाँ पे अप्लाई है और आर टी पी एस वाले पे चले जाइए, अदर सर्विस पे चले जाइए, एक्सटर्नल पे चले जाइए, या फिर आपको जिस तरीका का अप्लाई करना है जो भी डॉक्यूमेंट आप वहाँ से अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है दोस्तों।
तो इस तरीक़ा से आपको अप्लाई कर देना है अपने जाति आवासीय आय को। और बाकी यहाँ से आपको 10 से 15 दिन का समय लेता है और यहाँ से आपको मिल जाएगा आपका जाति आवासीय आय। तो ये रहा दोस्तों वेबसाइट, यहाँ पर देख सकते हैं आर टी पी एस, ठीक है। ये होता है बिहार के लिए दोस्तों ये वेबसाइट है, बाकी अदर अदर स्टेट के लिए अदर अदर अलग अलग वेबसाइट बना हुआ है, तो सभी के लिए अलग अलग होता है। तो इस तरीक़ा से आप देख सकते हैं यहाँ पे बना सकते हैं। जनरल एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट पे चले जाइए, यहाँ पे देखिए आपका आवासीय जाति और इनकम यानी कि आय certificate, creamy layer, non creamy layer सारा कुछ मिल जाएगा। जैसे कि हमको कास्ट सर्टिफिकेट बनाना है तो कास्ट पे चले जाएंगे, क्लिक करेंगे, यहाँ पे पूछा जाएगा ब्लॉक लेवल पे, सब डिवीजन और डिस्ट्रिक्ट लेवल जो भी। तो पहले दोस्तों ब्लॉक लेवल पे बनाया जाता है, तो आप यहाँ पे ब्लॉक लेवल पे क्लिक कर दीजिए। बाकी का जो भी डिटेल यहाँ पे पूछा जाएगा उसको आपको फिल कर देना है सही सही। और यहाँ पर देख सकते हैं आवेदन क्रमांक संख्या पूछा जा रहा है, लिंग पूछा जा रहा है यानी कि आपका जेंडर क्या है, मेल फीमेल, आपका नाम, सारा कुछ आपको यहाँ पे फिल कर देना है। लास्ट में आएगा सबमिट और आपका कैप्चा कोड उसे आपको डाल देना है और आपका हो जाएगा फॉर्म अप्लाई, जाति का फॉर्म अप्लाई हो जाएगा। 10 से 15 दिन के अंदर ये डाउनलोड भी हो जाता है। इसी तरीक़ा से आय और रेसिडेंशियल यानी कि आवासीय सर्टिफिकेट को भी अप्लाई कर पाएंगे। अब दोस्तों बात आता है कि आप सॉफ्टवेयर को किस तरीक़ा से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे कोई दोस्तों हम आ गए लैपटॉप की स्क्रीन पे। यहाँ पे देख सकते हैं कि किस तरीक़ा से अपने लैपटॉप के अंदर, अपने कंप्यूटर के अंदर कोई भी सॉफ्टवेयर को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको चले जाना है क्रोम ब्राउज़र पे, और क्रोम ब्राउज़र जैसे ओपन होगा कुछ इस तरह से इंटरफेस आता है उसका। और यहाँ पे मान लीजिए आपको कोई एप्लीकेशन या फिर कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है, जैसे कि आ, हम यहाँ पे लिख लेते हैं बूट, या फिर हम लिख लेते हैं यहाँ पे हो टेलीग्राम, टेलीग्राम लिख लिए दोस्तों, डाउनलोड लिख दी यहाँ पे टेलीग्राम डाउनलोड, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए टेलीग्राम डेस्कटॉप लिखा हुआ है, तो डेस्कटॉप पे हमें डाउनलोड करना है यानी कि पीसी वर्जन। तो टेलीग्राम डेस्कटॉप पे चले जाएंगे और यहाँ पे देखिए एक वेबसाइट खुल जाएगा और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि आपका जो है विंडोज़ कौन सा बीट है, चौंसठ वाला या फिर बत्तीस वाला जो भी है, तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए, यानी कि get Telegram for Windows sixty four. या दूसरा तरीका इसका है दोस्तों, अगर आप यहाँ से नहीं कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना चाहते हैं, दूसरा तरीका यहाँ पे देखिए ये वाला वीआईपी जैसा आइकन बना हुआ है, इसका नाम है Microsoft स्टोर, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरह से इंटरफेस इसका खुलेगा, ठीक है। इसे ओपन होने में थोड़ा वक्त लेता है इंटरनेट स्लो होने के वजह से, ठीक है दोस्तों। तो इसे ओपन होने देते हैं और ओपन होने के बाद हम यहाँ पे आपको दिखाएंगे कि किस तरीक़ा से सॉफ्टवेयर को आप डाउनलोड कर पाएंगे।
तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीका से ये इसका इंटरफेस होता है। जैसे ये Microsoft स्टोर ओपन होता है तो यहाँ पे बहुत सारा एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएगा, जो भी आप चाहें इसमें से कोई भी डाउनलोड कर पाएंगे ईजिली। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं इतने सारे वेबसाइट है, इतने सारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, आप इसमें से जो भी आपका यूज का है उसे आप डाउनलोड ईजिली कर पाएंगे। जैसे कि टेलीग्राम आपको क्लिक, क्लिक कर देना है टेलीग्राम डेस्कटॉप पे, और यहाँ पे देखिए ये फ्री है, यानी कि फ्री सॉफ्टवेयर है, इसमें आपको पैसे देने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। गेट पे क्लिक कर दीजिए, ये जो है सो डाउनलोड हो जाएगा और उसके बाद अपना मोबाइल नंबर वगैरह देने के बाद, ओटीपी डालने के बाद आपका ये स्टार्ट हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद दोस्तों कुछ, कुछ इस तरह से इंटरफेस आता है, देख सकते हैं इस तरीक़ा से आपके फ़ोन में चलने वाला है। तो ये इसका इंटरफेस होने वाला है कि इस तरीक़ा से कोई भी सॉफ्टवेयर आप अपने पीसी में डाउनलोड करते हैं अगर टेलीग्राम का, तो इस तरीक़ा से वो शो होगा। तो ये दो तरीका था, आप क्रोम ब्राउज़र से कर सकते हैं, दूसरा यहाँ से स्टोर से कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि ऑनलाइन हम टाइपिंग कैसे कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों टाइपिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसे सीखना बहुत ही आवश्यक होता है। तो दोस्तों क्रोम ब्राउज़र में आज आपको जाना है, यहाँ पर आपको लिखना है online typing dot O R G. ठीक है दोस्तों, आप जैसे ही ये लिखेंगे तो कुछ इस तरीक़ा से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं टाइपिंग टेस्ट है, टाइपिंग गेम है, दस यानी कि यहाँ के टेन की टेस्ट है। इस तरीक़ा से यहाँ पे कैटेगरी बनाया हुआ है। आप गेम खेल के अगर टाइपिंग सीखना चाहते हैं तो गेम वाला पे क्लिक करिए। टेस्ट देना चाहते हैं, अपना स्पीड देखना चाहते हैं कि एक मिनट में आप कितना अच्छा टाइपिंग कर पाते हैं, तो उसके लिए टाइपिंग टेस्ट पे आना है। यहाँ से देखिए ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट लिखा हुआ है और यहाँ पे यहाँ से यहाँ तक देखिए ये जितने भी वर्ड दिए हुआ है इस वर्ड को आपको टाइप करना है और इससे आपका स्पीड पता चल जाएगा। जैसे कि हम चलिए आपको ये पूरा सेंटेंस, ये पूरे वर्ड को लिखते हैं और आप देख पाएंगे कि यहाँ पे वन मिनट दिया हुआ है। जैसे हम टाइपिंग शुरू कर देंगे ये टाइमिंग भी शुरू हो जाएगा और इस तरीक़ा से आप अपने टाइपिंग के स्पीड को बढ़ा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और हम आपको ये भी दिखाएंगे कि गेम खेल के कैसे करते हैं, ये भी दिखाएंगे। गेम भी खेलते जाइए और साथ ही साथ टाइपिंग का स्पीड भी बढ़ाते जाइए। तो चलिए ये करके आपको दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने जैसे ही टाइपिंग किया है तो अभी तक कोई गलती नहीं की है हमने टाइपिंग में। तो ये देखिए पूरे ग्रीन ग्रीन है। अगर हम गलती कर देंगे तो वो शायद रेड में आ जाएगा। जैसे देखिए एट लिखा हुआ है, ए टी, तो हम लिख देते हैं ए जी, तो देखिए ये रेड में हो गया, यानी कि हम यहाँ पे गलत टाइपिंग कर दिए। फिर श्योर लिखा हुआ है, श्योर पे हम टाइपिंग से लिख सही से कर देंगे वर्ड को, तो ये ग्रीन आ जाएगा, मतलब कि ग्रीन वाले सही रहेगा और रेड वाला यहाँ पे गलत हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे देखिए टाइमिंग भी शुरू हो गया है। इस तरीक़ा से आप अपने स्पीड को बढ़ा सकते हैं। चलिए अब गेम खेल के किस तरीक़ा से करते हैं, तो गेम वाले पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ से कोई ऐड अगर आ जाता है तो उसे आप क्लोज पे क्लिक करके क्लोज कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीक़ा से इंटरफेस खुल जाएगा। खुलने के बाद दोस्तों गेम की तरह ये इंटरफेस आ जाएगा। इसमें आपको ओपन कर देना है और जैसे गेम शुरू हो जाएगा आपका टाइपिंग भी शुरू हो जाएगा और इस तरीक़ा से आप अपने टाइपिंग को शुरुआत कर सकते हैं, अपने टाइपिंग के स्पीड को बढ़ा सकते हैं, अच्छे कर सकते हैं। तो ये इस तरीक़ा से आप अपने टाइपिंग को टेस्ट देख के थ्रू बढ़ा सकते हैं, गेम खेल के बढ़ा सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि laptop में किस तरीक़ा से सोशल मीडिया एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमारे कुछ सोशल मीडिया एप्लीकेशन है, जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, व्हाट्सएप। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले हम फेसबुक पे चलेंगे। अगर आप दोस्तों कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं, कैसे करना है वो आप सीख चुके हैं, स्टोर में जाकर डाउनलोड कर लेना है। फेसबुक पे क्लिक करेंगे, एप्लीकेशन अगर डाउनलोड है तो यूज़र आईडी पासवर्ड डाल दीजिए, जो भी आपका यूज़र आईडी या जो भी पासवर्ड है आपका, उसे डालने के बाद कुछ इस तरीक़ा से इंटरफेस आ जाएगा आपके सामने आपके डेस्कटॉप पे। ठीक है दोस्तों, जिस तरीक़ा से मोबाइल में होता है इंटरफेस थोड़ा सा अलग होगा इसका, लेकिन आप यूज उसी तरीक़ा से कर पाएंगे, उसी फंक्शन के साथ, उसी फीचर्स के साथ यहाँ पे ये इंटरफेस होगा। ठीक है दोस्तों, तो ये तो मेरा पेज है, फेसबुक पेज है, इसीलिए आपको इंटरफेस थोड़ा सा अलग देखने को मिल रहा होगा। अगर दोस्तों हमारे पेज को अभी तक फॉलो नहीं किए हैं, लाइक नहीं किए हैं, तो अब भी जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, दिया हुआ है, वहाँ से आप इसे लाइक करके अपने नॉलेज को बढ़ा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमारे ट्विटर है, तो यहाँ पे ट्विटर भी कुछ इस तरीक़ा से आप सोशल मीडिया जितने भी होते हैं उस सारी चीज़ को यहाँ पे आप यूज़ कर पाएंगे। सोशल मीडिया जितने भी होते हैं सारी चीज़ को आप यूज़ कर पाएंगे। यहाँ पे व्हाट्सएप है, तो हम आपको अभी व्हाट्सएप ओपन करके भी दिखाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो आपको अभी घबराना नहीं है और इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है, ताकि इस वीडियो को देखने के बाद आपको laptop चलाना अच्छे से आ जाए और आपको किसी भी तरीका का कोई आगे दिक्कत ना हो और दोबारा वीडियो देखने की ज़रूरत भी आपको ना पड़े। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मेरा ट्विटर भी ओपन हो रहा है, तो कुछ इस तरीक़ा से ट्विटर पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट जानकारी आपको यहाँ से मिलता रहेगा, अपडेट मिलते रहेगा यूट्यूब से रिलेटेड बहुत सारे जो भी आपके काम का होगा उसे हम यहाँ पे टाइम टू टाइम अपडेट करते रहते हैं। तो दोस्तों ये है मेरा ट्विटर अकाउंट Technical Kaise के नाम से, आप अभी जाइए इसे फॉलो कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए व्हाट्सएप है, तो व्हाट्सएप चलाने के लिए दोस्तों कुछ नहीं करना है, व्हाट्सएप का एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, अपना मोबाइल नंबर डाल के अकाउंट बना लेना है और इस तरीक़ा से आपका व्हाट्सएप आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे देखिए व्हाट्सएप है, अगर यहाँ पे चैट होगा, जितने भी लोगों ने हमें चैट किया अब तक उसका सारा लिस्ट है। अगर आप मैसेज करना चाहते हैं किसी को, जैसे कि मान लीजिए ये एक ग्रुप है, इस ग्रुप में हम मैसेज करना चाहते हैं हेलो, ठीक है दोस्तों, अगर हम इस तरीक़ा से मैसेज करना चाहते हैं तो मैसेज टाइप कर दिए। यहाँ पे देखिए व्हाट्सएप पे जो एरो होता है इसे हम क्लिक कर देंगे तो ये जो है मेरा मैसेज चला गया। यहाँ पे देख सकते हैं मेरा मैसेज चला गया है। तो इस तरीक़ा से आप अपने मैसेज को सेंड कर सकते हैं बिल्कुल अपने फ़ोन की तरह। तो दोस्तों अब आशा करते हैं कि laptop में हमने जितनी भी चीज़ आपको बताया था आप अगर उसे अच्छे से अगर सीख चुके होंगे, जान चुके होंगे, ध्यान से इस वीडियो को देखे होंगे, तो किसी भी तरीका का कोई दिक्कत आपको laptop चलाने में नहीं होगा। और दोस्तों ये वीडियो में हमने ऐसे ऐसे टॉपिक कवर किया है जो आपको डेली यूज में आता है। आप इतने चीज़ सीख लेने के बाद, इतने वीडियो में जितने भी टॉपिक हमने कवर किया है, इसको अगर आप अच्छे से देख लिए होंगे तो आपको कभी भी laptop चलाने में दिक्कत नहीं आएगा और इतने सीखने के बाद आपके ऑटोमेटिक नॉलेज बढ़ते जाएगा। तो आशा करते हैं दोस्तों इस वीडियो को आप शेयर करेंगे। कोई सवाल होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें और कोई और एक्स्ट्रा टॉपिक चाहते हैं तो उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में हमें कर सकते हैं, तो उस पर हम एक नेक्स्ट वीडियो सेपरेट वीडियो बना देंगे। और यहाँ तक इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।